वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते दमदमी तक साल दे मुखी बाबा हरनाम सिंग जी होरा वलों कथा दुरान एक विचारदा पगड़ावा कीता गया की सिख कौम अपने वद अबादी करन वास्ते पंच बच्यानू ठिड़ा की जनम दवे पामे की कई तरा दे तर्कसी लोक इस गल और तर्क्री करन गे ते तर्कुई देंगे पर जो विचारद कीते गए ने पामे की उन्हनने ओसंदर्भज कीते ने क्योंकि ओ एक विद्या दा दान देने ते नार ही तार्मक जड़ी है विद्या दी सखलाई देने क्योंकि टकसाला जड़ी है तार्मक विद्या दे वास्ते सिवा कर रही है तो उन्हा दे बिच आज कल बच्चेयां दार जान काटता है ते आसी देख रहे हैं कि तार्मक ता औरते पर चारक, रागी, टाडी, ग्रंथी साहब, पाठी जने हैं, वो आजकल गिरती काट रही है, तो उस गल नूं मदे नजर उनना ने जड़ाई गल कीती है, क्योंकि वो स्कूल भी चलाओ देने, वो विद्याला भी चलाओ देने, ते बच्चे आदी है बान होर भी जड़ी हैं, ता अर्मक सिकीता है, एक अलक कहा चुकी है ने ते फिकर मंदी जार कर चुकी है, तो इस दा जड़ा असी डटका, ड़टमा समर्तन कर दे हैं, पामे की दाराद, जड़ी दा ता बच्चे दी, उता गुरू ने देनी हैं, पर तो आड़ी मंदे अंदर एक इस तरह दी बिरती होनी चाहिए दिया, कि असी अपने कौम दा दा वदा करना, क्योंकि इस कौम ने जो दुनिया ते सिवामा कीतिया ने, गुरू साहब दी बक्षित सब का, उस सिवामा बहुत किना वड़िया ने, ते सतकारत ने, सो जड़ी जो दुनिया दे अंदर अपने कौम नू अगे लेके जान वासते, असी ये समझ देया, कि वद गिनती वेचे बच्चे इजड़ेया, ओ सिख परवारा मेचे होने चाहिए देया